नमस्कार दोस्तों, आज आप लोगों को फिर से हम लेकर आए हैं मॉडल सेट तीन, जो हिंदी को लेकर आए हैं, जो परीक्षा के लिए रामबाण ही साबित हो रहा है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए, बच्चों का कमेंट आ रहा है, बहुत अच्छा सर जो वीडियो भी बना रहे हैं बहुत अच्छा आ रहा है, इसीलिए मैं फिर से सेट नंबर तीन लेकर आया हूँ दोस्तों। तो पहली बार इस चैनल पर बने तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि ऐसे वीडियो बहुत कम देखने को मिलता है यूट्यूब पर। दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इससे पहले हम बता दें, ऐसे इंटरनेट पर जारी जो भी मॉडल पेपर था उसके लिए एक प्लेलिस्ट बनाया गया है, उसमें आपको साइंस, संस्कृत और हिंदी और फिर सोशल साइंस का भी उसमें आपको मिलेगा। और फिर ये नया मॉडल सेट लेकर आए हैं आप लोग के लिए, जो ब्रिलियंट के लेकर आए हैं, जो अच्छा खासा साबित होने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पर ज़्यादा बात ना करते हुए हम लोग क्वेश्चन नंबर एक की ओर चलते हैं। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, सबसे पहले आपका स्क्रीन को यहाँ पर जूम कर लेते हैं ताकि आपको देखने में कोई प्रकार की दिक्कत ना हो। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। भीमराव अंबेडकर की दृष्टि से लोकतंत्र के लिए क्या आवश्यक है? तो भीमराव अंबेडकर के लिए दृष्टि में लोकतंत्र के लिए क्या आवश्यक है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी आपका आंसर है, लोगों में पारस्परिक श्रद्धा और सम्मान का भाव होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है, the rise and of the Hindu women में लेखक कौन है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो का एक नंबर है, जो बाबा साहब जो थे भीमराव अंबेडकर, वहीं उनका लेखक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, बीस की दांत कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो बीस के दांत कहानी का प्रमुख पात्र आपका कौन है? तो ए नंबर में है सेन साहब है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं फिर से, यहाँ पर ध्यान दिया जाए, यहाँ पर क्या है, दैत द्वैत विज्ञान क्या है? तो द्वैत विज्ञान कौन सा होता है? चार का हम लोग आंसर देखते हैं। चार का आपका आंसर हो जाएगा देवजोर विज्ञान। ठीक है, देवजोर विज्ञान हो जाएगा। नाखून को किससे रगड़ कर लाल और चिकना बनाया जाता था? तो यहाँ पर बता दें हम नाखून को, तो यहाँ पर ए नंबर आंसर होगा, मोम और आलता से। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। छः नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, यहाँ पर देखा जाए छः नंबर है, दारिस क्या है? तो दारिस क्या है हम बता दें, आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी है, जो प्राचीन काल के सोने का सिक्का है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर देखिए, चलिए यहाँ पर देखिए, काशी को किस नगर के रूप में जाना जाता था? तो काशी को किस नगर के रूप में जाना जाता था? तो यहाँ पर आंसर हो गया आपका सी नंबर, देवनगरी के रूप में जाना जाता था। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ मेरा क्या कहता है, यहाँ पर देखा जाए, क्वेश्चन नंबर आठ में है, किसने कहा था कि सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते? किसने कहा था? तो क्वेश्चन नंबर आठ का आपका आंसर डी नंबर है, जो कालिदास कहे हुए थे। तो किसने कहा था पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते? ठीक है, तो कालिदास ने कहे थे। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। बहादुर ने माँ के रखे रुपए में से कितने रुपए निकाल निकाल लिए? तो बहादुर ने माँ के रखे रुपये में से दो रुपये मात्र निकाले हुए थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर सही है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस में। क्वेश्चन नंबर दस में क्या कह रहा है, परंपरागत के मूल्यांकन शीर्षक पाठ किसके द्वारा लिखा गया है? परंपरागत मूल्यांकन शीर्षक पाठ किसके द्वारा लिखा गया है? तो दस का आंसर आपका राइट आंसर है सी नंबर राम रामविलास शर्मा के द्वारा लिखा गया है दोस्तों, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे हम लोग देखते हैं। जीत जीत मैं निरखत हूँ पाठ के केंद्र होते हैं। जीत जीत मैं निखर निरखत हूँ पाठ के केंद्र होते हैं। ग्यारह का आपका आंसर राइट आंसर ये होगा, जो बिरजू महाराज है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। इंडिया के इन, यंग इंडिया के संपादक है। यंग इंडिया के संपादक कौन है? तो आंसर आपका बी है, महात्मा गांधी है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है शेक्सपियर किस भाषा के कवि है? तो शेक्सपियर जो है किस भाषा के कवि है? तो अंग्रेजी भाषा के कवि है। C number option right answer है। अगला प्रश्न है, तीसरा सम तीसरा समक्ष पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो किसके द्वारा लिखी गई? चौदह का आपका राइट आंसर ए है, अशोक वाजपेयी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे वीडियो पर बने रहे, पहली बार बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए। राष्ट्रकूट शासन कहाँ के रहने वाले थे? तो राष्ट्रकूट शासन कहाँ के रहने वाले थे? पंद्रह का आपका राइट आंसर बी होगा, कर्नाटक के रहने वाले थे, ठीक है। ट का उच्चारण स्थान क्या है? तो ट का उच्चारण स्थान आपको बता दे तो मुद्रा है, ए नंबर आपका राइट आंसर होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह में क्या कहता है, नायक का सही संधि विच्छेद क्या होगा? नायक का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो बी में है नय जोर अक होगा। निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? तो इसमें से शुद्ध शब्द आपका बता दें हम कौन है, तो ऑप्शन नंबर सी है वनवास है, ठीक है दोस्तों। आगे हम लोग देखते हैं उन्नीस नंबर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका क्या कहता है, श्याम शब्द है, तो श्याम शब्द आपका क्या है? ऑप्शन नंबर बी है व्यक्तिवाचक संज्ञा है। फुटपाथ शब्द है, तो फुटपाथ शब्द कौन हो? तो बी नंबर है पुल्लिंग होगा, ठीक है। चलिए इक्कीस नंबर हम लोग देखते हैं, इक्कीस में क्या कह रहा है, कपूर शब्द है, तो कपूर शब्द क्या है आपका? तो बता दें हम कपूर शब्द तत्सम शब्द है, ठीक है। नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप कौन होता है? तो नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप आपका जो है नेत्री होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तेईस का आपका राइट आंसर सी होगा, छः भेद होते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस के, यह घर किस विशेषण का उदाहरण है? यह घर किस विशेषण का उदाहरण है? तो ऑप्शन नंबर सी है सर्वनामिक विशेषण का उदाहरण है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग पच्चीस को देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है जिस कर्म कर्म हो या जिसके साथ कर्म की भावना हो उसे क्या कहते हैं?
जिसका कर्म हो या जिसके साथ कर्म की भावना हो उससे हम क्या कहते हैं? तो पच्चीस का आपका राइट आंसर जो है सी नंबर होगा, जो सकर्मक क्रिया होगा, ठीक है। रसखान किस राजवंश का उत्पादन हुए? रसखान किस राजवंश का उत्पादन हुए? तो यहाँ पर ध्यान दिए छब्बीस का आपका राइट आंसर जो है ए नंबर है, पठान राजवंश में, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं सत्ताईस नंबर, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या कहता है? मो मन मानसिक लौ गयो चिता चोर नंद किस कविता की पंक्ति है? तो यहाँ पर बता दें सत्ताईस का आपका राइट आंसर सी है, जो प्रेम यानी श्री राधिका का है, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं, कुंवर नारायण की कविता है, तो निम्न में से कुंवर नारायण की कविता कौन सी है? तो अट्ठाईस का आपका राइट आंसर बी है, एक वृक्ष की हत्या। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, प्रेमधन अपना आदर्श किसे मानते थे? यहाँ पर लिखा हुआ है उनतीस नंबर प्रश्न में, तो प्रेमधन आपका अपना आदर्श किसको मानते थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र को मानते थे। तीस नंबर क्या कर रहा है, लौट कर आऊँगा फिर कविता किस कविता द्वारा अनुवादित है? लौट कर आऊँगा फिर कविता किस कविता द्वारा अनुवादित है? तो आपका तीस का आपका राइट आंसर जो है आपको बता दे, तीस का राइट आंसर आपका बी नंबर है, यहाँ पर प्रयोग शुल्क द्वारा है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर इकतीस नंबर आपका प्रश्न क्या कहा जा रहा है, जीवनानंदा दास किस भाषा के प्रसिद्ध कवि है? जीवनानंदा दास किस भाषा के प्रसिद्ध कवि है? तो इकतीस का आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, बंगला का होगा, ठीक है। आंगन के पास द्वारा किस कविता की रचना है? आंगन के पास द्वारा किस कविता की रचना है? बत्तीस का आपका सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, सच्चिदानंद हरिनंद एवं वत्स्य आज्ञा की है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं तैंतीस का, तैंतीस का आपका है, मानव का रचा सूरज मानव को भाप बनाकर सोख गया, यह पंक्ति किस कविता का है? तो तैंतीस का आपका राइट आंसर जो हो जाएगा, तैंतीस का राइट आंसर सी होगा, हमारी नीति, ठीक है। जनतंत्र का जन्म कविता के रचनाकार कौन है? जनतंत्र का जन्म कविता का रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन नंबर सी होगा, रामधारी सिंह दिनकर होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखा जाए कवि रसखान द्वारा कृष्ण भक्ति संबंधित रचना प्राप्त होती है। कवि रसखान द्वारा कृष्ण भक्ति संबंधित रचना प्राप्त होती है, तो आपका पैंतीस का राइट आंसर आपका सी है, सुजान रसखान में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, चिंदवार किसके द्वारा लिखी गई है? चिंदवार किसके द्वारा लिखी गई है? तो छत्तीस का आपका राइट आंसर ए है, जो आपका सुमित्रानंद पंत के द्वारा लिखी गई है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, चलिए बहुत अच्छी प्रश्न है, गुणाकर मूल्य का जन्म कब हुआ था? तो गुणाकर मूल्य का जन्म आपका सैंतीस का राइट आंसर सी है, जो आपका उन्नीस सौ पैंतीस में हुई थी। ये आपका हिंदी का पूरा जन्म जो है और कहाँ कब कैसे हुआ, ये सब सारे चीज़ याद रखिएगा, खासकर जीवनी को, ठीक है, अच्छे तरह से। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, बेटे के आंसू क्यों आते हैं? बेटे के आंसू क्यों आते हैं? अड़तीस का आपका राइट आंसर है ये नंबर है, विफलता के कारण आता है, ठीक है। कवि धर्मवीर भारती द्वारा भाषा भाषारित कविता है, तो इसमें है इनका उनचालीस का आपका राइट आंसर जो है डी नंबर है, मेरे बिना तुम प्रभु, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, दूसरे के इशारों पर भटकने वाला लोग को क्या कहते हैं? दूसरे के इशारों पर भटकने वाला लोग को क्या कहते हैं? यहाँ पर डी नंबर है, मुंड कहते हैं, ठीक है। परबल्य शब्द में उपसर्ग क्या है? परबल शब्द में उपसर्ग क्या है? इकतालीस का ए नंबर आपका है, पर होगा, ठीक है। हाड़ शब्द का विशेषण क्या होगा? बयालीस का जो है हाड़ शब्द का विशेषण क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है, पहाड़ी होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पर, चलिए बना रहे वीडियो। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अब तैंतालीस क्या कर रहा है, निर्भय शब्द कौन समास है? तो निर्भय शब्द आपको बता दें तैंतालीस का आपका बी नंबर राइट आंसर है, अव्ययभाव समास है। चलिए यहाँ पर कहाँ जा सकता है किस प्रबंध का उदाहरण है? कहाँ जा सकता है किस प्रबंध का उदाहरण है? तो चौवालीस का आपका सी नंबर राइट आंसर होगा, क्रिया प्रबंध है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, आगामी शब्द का विलोम है, आगामी शब्द का विलोम है, पैंतालीस का आपका राइट आंसर बी होगा, विगत होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग छियालीस में देखते हैं। छियालीस क्या कहता है, जो मापा न जा सके का एक शब्द है, तो आंसर में आपका छियालीस का आपका राइट आंसर डी नंबर होगा, जो अपरिमेय होता है। अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अपने पर पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर बी नंबर है, स्वावलंबी होना। शुद्ध वाक्य है, इसमें से देखा जाए अड़तालीस का शुद्ध वाक्य कौन होगा? चलिए फटाफट समझिए। चलिए अड़तालीस का आपका राइट आंसर डी होगा। यहाँ पर श्री कृष्ण के अनेक नाम है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, मधुर शब्द का प्रत्यय क्या होगा? मधुर शब्द का प्रत्यय क्या होगा? उनचास का र होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं पचास में। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है, सूर्योदय हुआ और कोहरा कुहासा जाता है किस वाक्य का उदाहरण है? सूर्योदय हुआ और कुहासा जाता है किस वाक्य का उदाहरण है? आपका पचास का राइट आंसर आपको बता दें हम, बी नंबर होगा, संयुक्त वाक्य का है, ठीक है दोस्तों। चलिए परंपरा रम रंगप्पा किस किस्म का आदमी था? यहाँ पर इक्यावन का आपका राइट आंसर कौन सा होगा? डी नंबर होगा, इनमें से सभी होगा, ठीक है। मागमा ने व्यवहार में बहू को क्या दिया था? तो यहाँ पर देखिए मागमा ने क्या दिए थे बहू को, बावन का आपका राइट आंसर डी होगा, इनमें से सभी होगा दोस्तों, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखा जाए दहते विश्वास कहानी में राजेंद्र मिश्र क्या है? दहते विश्वास कहानी में राजेंद्र मिश्र क्या है? तिरपन का आपका राइट आंसर ए नंबर होगा, जो है संपादक होगा। सीता का कौन लड़का हमेशा चुप रहता था? तो सीता का कौन सा लड़का हमेशा चुप रहता था? चौवन का आपका राइट आंसर सी है, यहाँ पर बिरजू है, ठीक है। चलिए यहाँ पर किसकी पत्नी ने दाल का हलवा बनाया था? तो यहाँ पर किसकी पत्नी ने दाल का हलवा बनाया था? पचपन का ए नंबर है, कैलाश की, ठीक है। चलिए आगे हम लोग छप्पन को देखते हैं दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, नगर कहानी के अनुसार पहले दिन पपाती को क्या हुआ था? नगर कहानी के अनुसार पहले दिन पपाती को क्या हुआ था? छप्पन का आपका राइट आंसर हम बता दें डी नंबर होगा, बुखार लगा हुआ था पपाती को। भर आई आंखें पोंछ कर किसने आकाश की ओर देखा? भर आई आंखों के पोंछ कर किसने आकाश की ओर देखा? तो संतावन का आपका राइट आंसर ए है, सीता का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बिल्ली अमला क्या नहीं जानती थी? बिल्ली बिल्ली अमला क्या नहीं जानती थी? अंठावन का आपका राइट आंसर ए है, पढ़ना नहीं जानती थी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग उनसठ का। उनसठ क्या कहता है, लक्ष्मी के ससुर किस बांध बांध में काम करते समय पत्थर से दबकर शहीद हो गए? तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, लक्ष्मी के ससुर जो थे किस बांध में काम करते हुए शहीद हो गए? तो उनसठ का आपका राइट आंसर जो है डी नंबर है, हीराकुंड बांध में, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, मंगू की माँ अस्पताल को मंगू की माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती है? तो मंगू की माँ अस्पताल को किसमें उपमा देती है? तो साठ का आपका राइट आंसर ए है। यहाँ पर ध्यान दिया जाए ये में क्या है, गौशाला को, ठीक है दोस्तों। आगे देखते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न आ गया फिर से। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? तो बाबा राव भीम का अंबेडकर का जन्म जो है आपको बता दें यहाँ पर ए नंबर राइट आंसर सही है, चौदह अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे आगे देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर बासठ की ओर फिर से हम लोग चलते हैं। यहाँ पर ध्यान दिया जाए दोस्तों, बीस के दांत कहानी कहानी के खास किन मामलों में अपवाद था? खोखा किन मामलों में अपवाद था? तो बासठ का आपका राइट आंसर जो बता दे दोस्तों, यहाँ पर बासठ का बी नंबर आपका आंसर राइट आंसर है, नियम मानने में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, मैक्स मूलर ने कालिदास की किस पुस्तक का जर्मन भाषा में अनुवाद किया? मैक्स मूलर ने कालिदास को किस आ, मतलब जर्मन भाषा में उसको अनुवाद किए हैं कालिदास के पुस्तक को? तो तिरसठ का आपका राइट आंसर बता दें बी नंबर होगा, मेघदूत का, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखा जाए दोस्तों हेकल थे, हेकल हेकल थे, तो यहाँ पर ध्यान दिया जाए चौंसठ में आपका राइट आंसर कौन सा होगा, चौंसठ का बी नंबर राइट आंसर होगा, जंतु वैज्ञानिक का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक से किसने पूछा? तो नाखून क्यों बढ़ते हैं यह प्रश्न लेखक से किसने पूछा? तो पैंसठ का आपको बता दें, पैंसठ का आपका ए नंबर है, लेखक की छोटी लड़की ने, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर यहाँ पर देखिए कलिंग कलिंग लिपि भारत के किस प्रदेश की लिपि थी? कलिंग लिपि भारत के किस प्रदेश की लिपि थी? तो छियासठ का आपका राइट आंसर जो होगा आपको बता दें बी नंबर होगा, यहाँ पर उड़ीसा का है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, लेखक के रिश्तेदार ने बहादुर पर क्या आरोप लगाए? लेखक ने के रिश्तेदार बहादुर पर क्या आरोप लगाए? तो आपका ऑप्शन नंबर सड़सठ का डी नंबर ऑप्शन है, पैसे चुराने का, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखा जाए अड़सठ क्या कहता है। चलिए यहाँ पर देखिए कह रहा है एक वृक्ष की हत्या शीर्षक में वृक्ष की कवि ने किस रूप में प्रस्तुत किया है? तो किस रूप में प्रस्तुत किया है? तो यहाँ पर अड़सठ का आपका राइट आंसर हम बता दें दोस्तों, ए नंबर होगा, मानव के रूप में, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए उनहत्तर क्या कहता है, रेनर मारिया रिलेके का जन्म कहाँ हुआ था? रेनर मारिया रिलेके का जन्म कहाँ हुआ था? तो सी में है, ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। चलिए आगे देखेंगे, लौट कर आऊँगा फिर पाठ के कवि कहाँ लौटने की बात करते हैं? लौट कर आऊँगा कवि कहाँ लौटने की बात करते हैं? तो सत्तर का आपका राइट आंसर हम बता दें दोस्तों, बी नंबर होगा आपका राइट आंसर, बंगाल में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, मेरी नींद के दौरान कुछ इंच बढ़ गए पेड़, यह पंक्ति किस कविता से है? तो यहाँ पर देख ले यह पंक्ति किस कविता से है? तो इकहत्तर का आपका राइट आंसर बी है, हमारी नींद से है, ठीक है दोस्तों। चलिए बहत्तर में हम देखते हैं, यहाँ पर छोड़ा हुआ रास्ता कहानी संग्रह किसकी रचना है? तो छोड़ा हुआ रास्ता कहानी किसकी रचना है? तो आपको बता दें बहत्तर का आपका राइट आंसर जो है आपको मिलेगा, यहाँ पर ध्यान दिया जाए सी नंबर राइट आंसर है, सच्चिदानंद, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, हिरोशिमा शीर्षक कविता में सूरज कहाँ निकलता है? हिरोशिमा शीर्षक कविता में सूरज कहाँ निकलता है? तिहत्तर का हम बता दें क्या होगा, सी नंबर होगा, नगर के चौक पर, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं हम लोग, कवि प्रेमधन के किस काव्य में ग्रामीण जीवन का यथार्थवादी चित्र चित्रण है? तो चौहत्तर का आपका राइट आंसर सी होगा, जीवन पद में होगा। ढ का उच्चारण स्थान क्या है? तो पचहत्तर में ढ का उच्चारण स्थान सी होगा, मुद्दा होगा। या यशोदा शब्द की संधि है, तो छिहत्तर में यशोदा शब्द की संधि क्या है? बी है, यशा जोड़ दा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, पुस्तक शब्द का संज्ञा है, तो पुस्तक शब्द का संज्ञा कौन है? सतहत्तर का आपका ए नंबर है, राइट आंसर जातिवाचक है। दया शब्द है, तो दया शब्द कौन है? अठहत्तर का ए नंबर है, स्त्रीलिंग है, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ देखते हैं हम लोग उनासी में ओष्ठ शब्द है, तो ओष्ठ शब्द कौन है? उनासी का आपका राइट आंसर बता दे दोस्तों, ओष्ठ शब्द है, ए नंबर आपका आंसर है, तत्सम है। पूजा शब्द का स्त्रीलिंग रूप होता है, तो पूजा शब्द का स्त्रीलिंग रूप आपका क्या होगा? यहाँ पर ध्यान दीजिए, बी नंबर राइट आंसर होगा, पूजा ही होगा, ठीक है, पूजा होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, जो सोएगा सो खोएगा किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो जो सोएगा सो खोएगा किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो यहाँ पर सी नंबर है, संबंधवाचक का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, शेर भर दूध किस विशेषण का उदाहरण है? शेर भर दूध किस विशेषण का उदाहरण है? बिरासी का आपका राइट आंसर जो है ए नंबर है, परिणामी बोधक है, ठीक है। वह खा चुका था किस काल का उदाहरण है? तो वह खा चुका था किस काल का उदाहरण है? तिरासी का आपका सी नंबर है, भूतकाल का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, सुहा सुहावन शब्द का प्रत्यय है, तो सुहावन शब्द का प्रत्यय आपका कौन होगा? चौरासी का आपका बी नंबर राइट आंसर है, वन होगा, ठीक है। सुकाकुल शब्द कौन समास है? तो सुकाकुल शब्द कौन समास है? तो आपका डी नंबर है, तत्पुरुष समास है। अनूठा शब्द का पर, पर्यायवाचक शब्द है, तो अनूठा शब्द का पर्यायवाचक शब्द आपका बी है, अनुपम है, ठीक है। अनुलोम शब्द का पर्यायवाच अनुलोम शब्द का परितार्थक है, तो यहाँ पर बता दे कौन सा होगा, सतासी का आपका राइट आंसर। चलिए अब यहाँ पर ध्यान देते हैं, क्या बताए थे, अनुलोम शब्द का पर्यायवाचक शब्द कौन है? तो सतासी का आपका राइट आंसर जो है आपका ए नंबर है, प्रतिलोम है। घर घर बसाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अट्ठासी का आपका राइट आंसर आपका घर यहाँ पर बी नंबर होगा, यहाँ पर विवाह करना होता है। यहाँ पर अगला देखते हैं हम लोग, परोक्ष शब्द का समास कौन सा होता है? तो परोक्ष शब्द का समास आपका option number C right answer है, अव्ययभाव है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं नब्बे में, क्वेश्चन नंबर नब्बे क्या कर रहा है, एक पंथ दो काज लोक पंक्तियाँ का अर्थ क्या है? एक पंथ दो काज लोक पंक्तियाँ का अर्थ क्या है? तो नब्बे का राइट आंसर सी है, एक काम के साथ दूसरा काम हो जाना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, वह जा रहा है किस काल का उदाहरण है? यहाँ पर ध्यान दिया जाए तो वह जा रहा है किस काल का उदाहरण है? ऑप्शन नंबर सी है, वर्तमान काल का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग बानवे में देखते हैं। चलिए यहाँ पर दिया जाए, नयन शब्द का संधि विच्छेद कौन है? तो नयन शब्द का संधि विच्छेद आपका सी है, यहाँ पर नेजुर अन है। चलिए आगे देखते हैं, परिणय शब्द का उपसर्ग है, तो परिणय शब्द का उपसर्ग कौन होगा? तिरानवे का सी नंबर होगा, परि होगा, ठीक है। अपमान शब्द का विलोम होगा, तो चौरानवे का अपमान शब्द का विलोम कौन होगा?
सम्मान होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं पंचानवे में। पंचानवे में सांवरदाई किस पाठ के कथाकार है? तो सांवरदाई किस पाठ के कथाकार है? तो पंचानवे का आपका ए नंबर राइट आंसर है, धरती कब तक घूमेगी। उसके बाद क्या है छियानवे का, मगमा को किस विवाद था? मगमा को किससे विवाद था? तो छियानवे का आपका सी नंबर है, बहू से था, ठीक है। लक्ष्मी को कितने लड़कियां थी? तो लक्ष्मी को दो लड़कियां थी, ठीक है। चलिए आगे हम लोग अंठानवे देखते हैं। यहाँ पर देखा जाए बांध की निगरानी के लिए लक्ष्मी ने किसे भेजा? बांध के निगरानी के लिए लक्ष्मी ने किसे भेजा? तो अंठानवे का ए नंबर आपका राइट आंसर है, बड़े लड़के को, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, कौन पपाती को अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहती थी? तो कौन पपाती को अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहती थी? तो ऑप्शन नंबर बी में है बिल अमला ने। आगे देखते हैं, लास्ट लास्ट है वा वा ये वाष्प शब्द है, तो वाष्प शब्द कौन है? तो ये है तत्सम शब्द है, ठीक है दोस्तों। तो इतना ही पर हम आप लोग से विदा लेना चाहते हैं, आज के लिए इतना ही। चलिए जय हिंद जय भारत, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जय बिहार।